जिला मुख्यालय नूंह शहर में रहने वाले लोगों के साथ साथ आसपास गाँव में रहने वाले लोगों के लिए अच्छी खबर है। कई दशक से अवैध कॉलोनियों और लाल डोरे बढ़ाने की मांग पर मनोहर सरकार ने मोहर लगाकर बड़ी राहत देने का काम किया है। नूंह शहर की कम से कम छह से आठ कॉलोनियाँ वैध की गई हैं। जानकारी के मुताबिक freedom colony, Ekta colony, Shiv colony, Sadiq Nagar colony, Madina Hidayat colony को अवैध से वैध कर दिया गया है। नूंह की इन कॉलोनियों में लोग सुविधाओं से महरूम थे। लोग सन उन्नीस सौ बासठ से इन कॉलोनियों में रहते आ रहे हैं। नगर पालिका नूंह चेयरपर्सन सीमा सिंगला एवं शहरवासियों ने सरकार की घोषणा का तहे दिल से आभार जताया है। सीमा सिंगला ने बातचीत में डीसी नूंह, निकाय मंत्री कविता जैन, सीएम मनोहर लाल का कॉलोनियों को वैध करने पर आभार जताया है। पिछले कई सालों से अवैध कॉलोनियों में रह रहे लोगों को बिजली, पानी, सीवरेज इत्यादि के साथ साथ विकास कार्यों से अब तेजी आना लाजमी है। वैसे तो प्रदेश भर में अवैध कॉलोनियों को वैध किया गया है, लेकिन नूंह, फिरोजपुर झिरका, पुन्हाना, तावड़ू नगर पालिकाओं को भी इसमें सौगात मिली है। आधा दर्जन कॉलोनियों को वैध होने के बाद शहर के विकास को पंख लगने के आसार जग गए हैं। फखरुद्दीन चंदेनी ने कहा कि उनके पिता मरहूम हिदायत खान एडवोकेट के नाम से कॉलोनी ही नहीं बल्कि शाहपुर नंगली चंदेनी मार्ग को भी नामकरण किया गया है। सरकार का दिल के गहराइयों से जनता आभार व्यक्त कर रही है।
देखिए, आज़ादी के बाद पहली बार कांग्रेस की गवर्नमेंट बहुत दिन रही और सरकारों की काफ़ी दिन रही और पार्टियों की गवर्नमेंट भी, लेकिन पहली बार बीजेपी गवर्नमेंट ने ही लाल डोरे को बढ़ाया। और जो कॉलोनियाँ 60 परसेंट और 70 परसेंट से ज़्यादा भर गई, आबादी हो गई, उनको वैध किया गया है। और ये बहुत ही खुशी की बात है और सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि है कि लाल डोरे को भी बढ़ाया गया और कॉलोनियों को भी वैध किया गया है। और इससे हम माननीय मनोहर लाल खट्टर जी के बहुत बहुत आभारी हैं। और मेरे वालिद के नाम पे तो एक कॉलोनी कॉलोनी नहीं, एक रोड भी चंदैनी गांव से शाहपुर नंगली तक निकाला गया है। मैं तो निजी तौर पे भी बड़ा जो है धन्यवाद देता हूँ इस सरकार को। ठीक।